Hello friends, welcome to CodeMeta channel. इस वीडियो में हम बात करेंगे कि किस तरीके से हम लॉजिकल इनपुट्स हमारी jenkins में सेटअप कर सकते हैं। लास्ट वीडियो में हमने बात करी थी पैरामीटराइज्ड इनपुट की, जिसमें हमने पैरामीटर्स बनाए थे नेम और लास्ट नेम के, और उसको हमने हमारी स्क्रीन के ऊपर रन किया था with bat dot bat and command line. इस वीडियो में हम क्या करते हैं, हम जो हमारा parameter पैरामीटराइज सेक्शन होता है उसमें क्या करते हैं, एक चॉइस parameter क्रिएट करते हैं रन डेटा, जिसमें हम ट्रू फॉल्स डाल देते हैं। और क्या करते हैं, नेम और लास्ट नेम के अलावा एक parameter और क्रिएट करते हैं नेम टू, जिसमें हम पीटर डाल देते हैं डिफ़ॉल्ट वैल्यू। नाउ क्या करते हैं, अब हमारी जो S S two dot bat file थी उसको रन करते हैं। अब हमारी S S two dot bat file के अंदर है क्या एक्चुअल में, अगर उसको देखें तो हमने क्या किया, अगर हमारा जो रन डेटा है, अगर आपको डॉट bat command के डॉट bat के बारे में, bat के बारे में या विंडोज़ batch command के बारे में आइडिया है कि किस तरीके से हम उसके अंदर कंडीशनल जो ऑपरेटर्स होते हैं उनको यूज़ कर सकते हैं, तो आप इसको इजीली वे में रन कर सकते हो। नहीं तो आपको क्या करना है, नेट सर्च करके आपकी Script के अकॉर्डिंग आपको batch command को यहाँ पे लिखना है, तभी आप इन चीज़ों को चला पाओगे। अदरवाइज़ जब हम बैच के बारे में बात करेंगे, बैच को सीखेंगे, तब हम इसकी फंक्शनैलिटी देखेंगे किस तरीके से हम इसके अंदर कोडिंग करते हैं। अभी क्या है, हम बैच की बात नहीं कर रहे, कोडिंग की बात नहीं कर रहे, jenkins की बात कर रहे हैं, तो यहाँ पे शॉर्ट फॉर्म में आपको चीज़ें बता रहे हैं। कैसे कि इसमें क्या होता है, इफ़ होता है, फिर उसके बाद आपका वेरिएबल्स होता है, और आपको क्या चेक कराना है उसको ट्रू। अगर वो ट्रू है यानी रन डेटा हमारा ट्रू है जो कि हमने jenkins में डाला था। अगर हम हमारे ब्राउज़र में जाएं तो कहाँ पे क्या डाला था हमने, यहाँ पे हमने जो रन डेटा डाला था, ये रन डेटा को ट्रू चेक करा रहे हैं यहाँ पे हम, ठीक है। अगर ये ट्रू है तो हमारी जो इको है क्या होगा, इसमें ब्रैकेट लगता है, ठीक है ना। और इस ब्रैकेट, ये देखना, ये ब्रैकेट जो होता है ना, ये सब साथ में चलता है। अगर इसको आपने साथ में लिखा नहीं ना तो ये आपको एरर दे जाएगा, इस चीज़ का ध्यान रखना है आपको, ठीक है। तो ये ब्रैकेट लगाओ ट्रू के बाद, इस तरीके से लिखा हमने, एल्स में हमने ये चीज़ डाल दी। अगर वो ट्रू है तो हमारे पास क्या इको होगा, this is my variable, जिसमें नेम और लास्ट नेम आ जाएगा। अदरवाइज अगर वो फॉल्स हो जाता है तो हमारा नेम टू प्रिंट हो जाएगा, ठीक है।
चलो देखते हैं हम हमारे jenkins में चलते हैं और देखते हैं कि हमारे पास जो command रन होती है वो क्या हमें रिजल्ट देती है। बिल्ड विद parameter करते हैं। सबसे पहले हम ट्रू के साथ बिल्ड चला रहे हैं। 45 नंबर की बिल्ड हमारी रन हो चुकी है। इसका आउटपुट देख लेते हैं। इसका आउटपुट आया this is my variable file Victor Mac Jenkins job by run script, यानी ये दोनों कहाँ पे थे? ट्रू के केस में थे, तो ये दोनों आ गए हमारे पास। अब हम दोबारा से रन करते हैं हमारी parameter को और इस बार फॉल्स से सेट कर देते हैं। हमारी बिल्ड सिक्स रन हो रही है। बिल्ड सिक्स में देखते हैं कि हमारे पास क्या रन आया। This is my variable file Peter Jenkins job run by script, यानी सेकंड वाला सेक्शन आ गया, ठीक है। और ये कौन सा यूज़र था? रूट ने रन किया है, ठीक है। तो हमें ये पता चला कि हमारा जो कंडीशनल ऑपरेटर है, जो कंडीशनल है, वो इस तरीके से हमारे पास काम कर सकता है, ठीक है। लास्ट टाइम ये चीज़ नहीं थी, तो कंडीशनल के लिए हमें क्या चेंजेस करने पड़े हमारी Script फाइल के अंदर? नेम टू job और ये फाइल, ठीक है। और हमारे पास रिजल्ट क्या आया हमारे पास अगर देखेंगे दोनों को, तो सेकंड वाली पे हमारे पास जो रिजल्ट आ रहा है वो क्या आ रहा है? पीटर वाला आ रहा है फॉल्स होने पे, जब हमारा सिस्टम फॉल्स से हमें बता रहा है, और जब हमारा सिस्टम ट्रू से हमें बता रहा है तो हमारे पास क्या रिजल्ट आ रहा है 45 वाली बिल्ड में, ये विक्टर मैक वाला, ठीक है। तो इस तरीके से हम हमारी जो कंडीशनल जॉब्स होती हैं उसे रन करते हैं। तो दोस्तों आपको समझ आया होगा कंडीशनल किस तरीके से चीज़ें चलाते हैं, कंडीशनल पैरामीटराइज्ड। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा, साथ ही साथ CodeMeta चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे।